हेलो एवरीवन, अब हम करेंगे प्रश्न नंबर 74। एक त्रिभुज बनाओ जिसका आधार B, दो भुजाओं का जोड़ S और शीर्ष कोण V दिया गया है। तो हमें इस में तीन चीज़ें दी गई हैं। आधार दिया गया है B, दो भुजाओं का जोड़ है S और शीर्ष कोण V दिया गया है। तो हमने तीनों चीज़ों को यहाँ पर मेंशन कर लिया जो जो हमें दिया गया था। तो इस सम में हमेशा ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो भुजाओं का जोड़ है वो हमेशा बड़ा होगा और जो आधार है उसको हम छोटा लेंगे, क्योंकि ये दो भुजाओं का जोड़ है तो ये बड़ा शो करेंगे। तो सम करना शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हमें दिया गया है प्रश्न नंबर 74 में वो हम यहाँ पर मेंशन कर देंगे। भुजाओं का जोड़ है तो मैंने ये बड़ा ले लिया है, आधार मैं यहाँ पर छोटा मेंशन करूँगी और आधार B दिया गया है, भुजाओं का जोड़ S दिया गया है, वो भी साथ के साथ हम मेंशन कर देंगे। एक हमें यहाँ पर शीर्ष कोण दिया गया है तो मैंने यहाँ पर शीर्ष कोण भी दिखा दिया और यहाँ पर इसको मैंने चाप भी, ये चाप भी लगा दी और इसका जो नाम है वो हमें दिया गया है V शीर्ष कोण। अब जो हमें भुजाओं का ये जोड़ दिया गया था हम इसको यहाँ पर स्टार्टिंग यहाँ से करते हैं। मैंने ये जो भुजाओं का जोड़ दिया था इसको यहाँ पर ले लिया। इसका नाम मैंने अपने पास से रख दिया है BD, कोई भी नाम आप रख सकते हैं। D बिंदु पर इस सम में हम D बिंदु पर अपना शीर्ष कोण बनाएंगे। ये पॉइंट इसमें हमें ध्यान रखना। तो जितनी ये चाप खुली हुई थी इतनी ही चाप यहाँ से खोल के मैंने चाप लगा ली और जितना मेरा ये वी कोण है मैंने इसको नाप लिया, नाप कर उतना मैंने यहाँ से ये काट दिया और इसको मैंने आगे बढ़ा दिया। अब इस सम में एक पॉइंट और हमें ध्यान रखना है कि इसमें हम जो V हमारा शीर्ष कोण दिया गया है उसका हम समद्विभाग करते हैं। तो यहाँ पर हम आधी से ज़्यादा प्रकार खुले रख के चाप लगाएंगे और इसको अब हमें बी बिंदु से हम आधार जितना हमें दिया गया है बी उसको नाप लेंगे और उतना नाप कर बी बिंदु पे प्रकार रख के यहाँ पर चाप लगाएंगे। तो जब हम यहाँ पे चाप लगा रहे हैं तो हम सीधा इसको यहाँ से डार्क मिला देंगे बी बिंदु से। ये हमारा आधार आ गया त्रिभुज का जो हमें दिया गया है, और यहाँ ये लिख लेंगे ये हमारा है बी और इसका नाम बिंदु का ए रख लेंगे। अब हमारे पास आधार आ गया, बाकी त्रिभुज की दो भुजाएं कैसे आएंगी। अब हमें ये जो शीर्ष कोण की रेखा है, भुजा है, इसके पैरेलल हम ए बिंदु से रेखा यहाँ पर खींचेंगे। तो इसके लिए हमें चाहिए सेट स्क्वायर्स। सेट स्क्वायर का यूज़ करते हुए एक इसके पैरेलल सेट कर लिया हमने और दूसरे को उसके ऊपर सेट कर लिया, इसके साथ चलाया और ए बिंदु तक ले आए और यहाँ पर लाके मैंने इसको हल्का सा पीछे ही रोकूंगी क्योंकि मुझे डायरेक्ट स्केच पेन से रेखा खींचनी है क्योंकि हमारी आंसर लाइन है, तो ये डार्क आएगी। और ये हमारा सी बिंदु आ गया त्रिभुज का और नीचे जो हमारी दूसरी भुजा है त्रिभुज की वो भी हम डार्क कर लेंगे। तो ये जो कंप्लीट था मैं यहाँ पर मेंशन कर देती हूँ और आपको भी ऐसे मेंशन करना है, चाहे स्टार्टिंग में ही आप इसको मेंशन कर दीजिए। ये टोटल हमारा था एस भुजाओं का जोड़, तो उसमें से एक भुजा ये आ गई और एक भुजा हमारी ये है और आधार हमें ये दिया गया था। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much.